जनतंत्र टीवी के विशेष कार्यक्रम हम तो पूछेंगे में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिलेश मिश्र और आज हम बात कर रहे हैं aam admi party के नेता दुर्गेश पाठक जी से। कहा जाता है कि पार्टी के चाणक्य कहे जाते हैं और कई राज्यों में पार्टी के विस्तार का जिम्मा इनके ऊपर है। दुर्गेश जी, बहुत बहुत स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
दुर्गेश जी, सबसे पहला सवाल यह है कि भारतीय जनता पार्टी के ऊपर आप आरोप लगाते हैं चौबीस सौ करोड़ का, ठीक है, नॉर्थ को साउथ से लेना होगा, देना होगा, जो आपको तेरह हजार करोड़ देना है वो तो आप दीजिए महाराज उनको।
कहाँ देना है? मान, मैं वही जानना चाहता हूँ कहाँ देना है। एक चीज़ बताइए सर, ये देश संविधान से चलता है, ये देश कागज़ पत्र से चलता है, ये देश सिस्टम से चलता है। मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए कि आपने कोई एक ज़मीन मेरे नाम पे बेची और हमारा ये तय हो गया कि भाई अमुक अमाउंट मुझे आपको देना है। मान लीजिए मैं बीच में पलट जाऊं और आपका पैसा ना दूं तो आप क्या करोगे? कोर्ट जाओगे?
ठीक है।
कोर्ट गए ये? मैं पूछना चाहता हूँ, क्या भारतीय जनता पार्टी के लोग पिछले छः महीने से होर्डिंग लगा रहे हैं, बैनर लगा रहे हैं, पोस्टर लगा रहे हैं, लेकिन कोर्ट में नहीं गए?
नहीं, वो कह रहे हैं कि कोर्ट से, कोर्ट के डायरेक्शन पे आपने थोड़ा बहुत उनको पेमेंट किया है, हर मामला कोर्ट में तो नहीं जा सकता है ना सर।
नहीं नहीं, कोर्ट थोड़ा बहुत डायरेक्शन नहीं देता, कोर्ट तो पूरा डायरेक्शन देता है। भाई ये देश संविधान से चलता है। भाई मान लीजिए कि हमारा पैसा है मोदी जी के पास, सेंट्रल गवर्नमेंट को, जीएसटी का पैसा सेंट्रल गवर्नमेंट को हमारे को देना है। मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं देती है तो हम क्या करेंगे? कोर्ट जाएंगे। कोर्ट ये थोड़ी कहेगी दो परसेंट दे दो या चार परसेंट, कोर्ट कहेगी भाई इनका पैसा रिलीज़ करिए और इस टाइम पे रिलीज़ करिए। कोर्ट है वो, हमारी आपकी बातचीत नहीं कि दे दिए और फिर आप दो दिन सो गए, तो ये कहीं गए नहीं। अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि ये ये सारा मामला आया कहाँ से। पिछले पंद्रह साल से भारतीय जनता पार्टी MCD के अंदर है। इनका एक सबसे मेन काम ये है कि भाई दिल्ली की सफाई करना। मैं आपके चैनल के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के जितने भी पार्षद हैं, जितने भी नेता हैं, मैं उनको चैलेंज करना चाहता हूं कि आप एक गली बता दो जिसको आप कहते हो कि हमारा ये मॉडल गली है, जिसको हमने साफ करके सबसे बेहतरीन बता दिया। तो इनका सफाई का काम है। मोदी जी के सर्वे में सबसे नीचे आए हैं। ईस्ट MCD अड़तालीस में से छियालीसवें स्थान पे आई है, साउथ आई है बत्तीसवें स्थान पे, नॉर्थ आई है इकतालीसवें या बयालीसवें स्थान पे। तो पूरी पूरा बर्बाद कर दिया इन्होंने। तो करोड़ों रुपए खा गए, सारा का सारा भ्रष्टाचार कर लिया। अब मुंह दिखाएं कैसे जनता को, जनता में जाएं कैसे? तो इन्होंने एक सगुफा डाल दिया कि भाई केजरीवाल साहब पैसे नहीं दे रहे तो हम काम नहीं कर पा रहे, जनता समझती है।
अच्छा, ये आप तेरह हजार करोड़ कहीं नहीं देना आपको,
कुछ नहीं देना अगर वो प्रूव कर दे दिल्ली सरकार से। और जब
वो तो कह रहे हैं ना कि केजरीवाल जी बड़े बड़े विज्ञापन देते हैं, आप खूब विज्ञापन देते हैं, एक विज्ञापन आप इस बैलेंस शीट का दे दीजिए कि साहब हमें किसको लेना है किसको देना है।
मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि दिल्ली की जनता ने MCD में उनको चुना, दिल्ली की जनता ने हमें दिल्ली की सरकार दी। आप अपना MCD चला रहे हो, हम अपना दिल्ली सरकार चला रहे हैं। हम दिल्ली सरकार के योजनाओं को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, आप MCD का इम्प्लीमेंट कर रहे हो। दिल्ली सरकार क्या कर रही है उससे आपसे क्या लेना देना? भाई दिल्ली सरकार करोड़ों रुपए फ्लाईओवर में बचा रही है, आप भी बचा के दिखाओ। हमने साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का फ्लाईओवर ढाई सौ करोड़ में बचाया, आपने एक सौ ग्यारह करोड़ का फ्लाईओवर सात सौ करोड़ में फ्लाईओवर बना के दिखाया है और भी बारह साल लगाए। तो दिल्ली सरकार से आपकी कंपेयर नहीं हो सकती। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, देखिए एक ही कारण है, ऊपर से नीचे तक पूरी की पूरी MCD और भारतीय जनता पार्टी की लीडरशिप भ्रष्टाचार में डूब चुकी है। इसके कारण अब इनसे MCD चल नहीं पा रही है। आज आप ये देखिए कि चौबीस हज़ार जो बुज़ुर्ग हैं, जो साठ साल पैंसठ साल जिन्होंने MCD में काम किया, नॉर्थ MCD में वो रिटायर हो चुके हैं। पिछले छः महीने से उनको पेंशन नहीं मिली है। एक वीडियो वायरल हुआ था, वो बुज़ुर्ग रो रहा था उस वीडियो पे। तो ऐसे ऐसे कैसे हो सकता है कि पार्षद अमीर होते चले जा रहे हैं? अभी बसंत कुंज में एक पार्षद पकड़ा गया ना दस लाख में, बीजेपी का पार्षद पकड़ा गया। पार्षद अमीर होते चले जा रहे हैं। हर एक बिल्डिंग से दिल्ली के पाँच लाख, दस लाख रुपए, पंद्रह लाख रुपए लेते हैं। पार्षद अमीर होते चले जा रहे हैं। दिल्ली MCD के एम्प्लॉई गरीब गरीब होते चले चले जा रहे हैं। MCD बर्बाद होती चली जा रही है। ये कैसे हो सकता है?
आप कहते हैं MCD कुछ नहीं कर रही, MCD डेंगू खत्म करती है और प्रचार केजरीवाल जी करते हैं। उनका आरोप है ना कि साहब जो श्रेय लेना होता है वो आप आके खड़े हो जाते हैं, वेतन देना होगा तो आपके पास पैसे नहीं है, आप देंगे नहीं।
मुझे एक चीज़ बताइए कि भाई वो कहते हैं कि हमने काम किया, आपने श्रेय ले लिया, ठीक है। मुझे ये समझ में नहीं आता। भाई आप मुझे एक चीज़ बताइए, आपने काम किया, आप श्रेय लीजिए, कर्मचारी आपके हैं, उनको तनख्वाह आप देंगे ना। भाई MCD के कर्मचारियों की तनख्वाह हम थोड़ी नहीं देंगे। मान लीजिए कल दिल्ली सरकार के कर्मचारियों को तनख्वाह ना मिले तो हम ये तो नहीं कह सकते ना भाई मोदी जी ने पैसा नहीं दिया। ये, ये तो हम ये नहीं कह सकते भाई ना कि आदेश गुप्ता जी ने MCD से हमें पैसा नहीं दिया इसलिए हम अपने दिल्ली सरकार के कर्मचारियों की सैलरी नहीं दे पा रहे। देखिए ये अपने आप में जब ये कहते हैं वो, तो वो अपने आप में बता देते हैं कि उन्होंने फेल कर दिया पूरी MCD.
उनका यही कहना है कि सर तीन बार आप हारे, पंद्रह साल से आप चुनाव की कोशिश कर रहे हैं, आप MCD में उनको हरा नहीं पाए, तो आपने वो सारे हथकंडे अब अपना रहे हैं कि जिससे जनता परेशान हो, MCD को गाली दे और चुनाव आ रहा है, दुर्गेश पाठक जी बन गए हैं, प्रभारी बना दिए गए MCD के, खोद खोद के एक एक चीज़ें ला रहे हैं और अब उनका लक्ष्य है कि किसी भी तरह चाहे जनता परेशान हो चाहे कुछ भी करना पड़े, वो MCD पे कब्जा करना चाह रहे हैं सब।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ आपसे कि दिल्ली सरकार है, हर हर पार्टी चुनाव लड़ती है, अपनी तैयारी करती है। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि मैंने अब तक 100 पीसी की होंगी, 100 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की होंगी, एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने कागज़ के बिना किया हो, एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने गलत बात बोली हो। मैं आपको डेंगू की दवा की बात कर रहा हूँ, कागज़ के साथ कह रहा हूँ। मैं आपको कह रहा हूँ कि ये सफाई में सबसे पीछे आए, कागज़ के डंके की चोट पे कह रहा हूँ। मैं आपसे जब कह रहा हूँ कि एक भी रुपये बकाया नहीं है तो डंके की चोट पे कह रहा हूँ। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हर सरकार जो ट्रांसपेरेंसी है, हर सरकार जो कुछ कर रही है, मैं आपसे ही पूछना चाहता हूँ कि भाई वो भी आए जवाब दें, क्या दिक्कत है? अगर मान लीजिए मैं कोई आरोप लगाता हूँ, आके जवाब दें। जवाब देने के लिए कुछ होता ही नहीं है। मुझे तो मीडिया वाले बताते हैं कि जब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हो तो भारतीय जनता पार्टी के नेता फ़ोन ही नहीं उठाते कि, कि कौन जवाब दे इसके ऊपर, क्योंकि गलत तो किया हुआ है इन्होंने।
हम्म, नहीं सोचते हैं कि उसमें क्या फंसे, ज़्यादा फंस जाएंगे हम। दुर्गेश जी
आपके भी चेहरे पे हंसी आ गई, आप भी मानते हो कि ये फंस जाएंगे अगर जवाब देंगे तो।
नहीं नहीं नहीं, वो सोचते हैं कि क्या ऐसी बात का क्या जवाब देना कि जो पैसा देते नहीं वो अपना।
नहीं, बिल्कुल जवाब देना। मेरे ऊपर कोई आरोप लगा दे मैं जवाब नहीं दूंगा।
ठीक है सर, आप जल निगम को लोन दे देते हैं, ट्रांसपोर्ट कमीशन को आप लोन दे देते हैं, नगर निगम को कुछ कुछ दे दीजिए, क्योंकि नगर निगम भी तो जनता की सेवा कर रहा है, उसी जनता की सेवा कर रहा है जिसके वोट पे आप दिल्ली की सरकार चला रहे हैं।
हमने किसी को लोन नहीं दिया। हमने पहली बार जल बोर्ड फायदे में आई, पहली बार दिल्ली सरकार के अंदर सारे के सारे सिस्टम फायदे में आ रहे हैं, पहली बार सारा का सारा टैक्स कलेक्शन इतना बढ़ रहा है, पहली बार हॉस्पिटल अच्छे हो रहे हैं, पहली बार स्कूल अच्छे हो रहे हैं, पहली बार बच्चों को अच्छी शिक्षा मिल रही है। और मैं कह रहा हूँ MCD भारतीय जनता पार्टी को वोट दे के जनता ने दिया था MCD में। अगर वो ये कह रहे हैं कि उनसे नहीं चल पा रही है तो छोड़ दें। और मैं आपसे एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, 2017 में मुझे याद है कि आप उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे थे जब मनोज तिवारी जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, जब उन्होंने मैनिफेस्टो लागू किया था, उन्होंने क्या कहा था? सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसे लेके आऊँगा। आज पूरे देश के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट पर व्यक्ति चार सौ अट्ठासी रुपये देती है। मतलब एक मान लीजिए जैसे दिल्ली है, दिल्ली के अंदर जितनी पॉपुलेशन है उसके मल्टीप्लाई कर दीजिए, चार सौ अट्ठासी रुपये उतना देती है हर निगम। गाजियाबाद को देती है, गुड़गांव को देती है, दिल्ली को नहीं देती। पिछले दस साल से अगर दिल्ली का देखा जाए तो पंद्रह हजार करोड़ रुपए बनते हैं।
वो तो कह रहे हैं कि केंद्र सरकार जो हमें पैसा मिलेगा केंद्र सरकार राज्य सरकार के माध्यम से देती है।
हमें हमें चाहिए, हमने तो लेटर लिख दिया है, हमने तो लिख दिया कि हमें नहीं चाहिए आपका पैसा, आप दे दो, सीधे दे दो इनको। और मनोज तिवारी जी ने कहा था मैं सीधे ले आऊँगा सेंट्रल से फंड, हमें कोई ऑब्जेक्शन ही नहीं है। भाई मुझे एक एक चीज़ बताइए, इनकी सरकार है सेंट्रल में, ये MCD में है, ये सीधा फंड लेके आ जाए, मैं आपको ऑफिशियली कह रहा हूँ यहाँ से, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, aam admi party को कोई दिक्कत नहीं, दिल्ली सरकार को कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा दुर्गेश जी, क्या वजह है?
और हमने लिख के भी दे दिया है कि हमें नहीं चाहिए फंड इनका, डायरेक्टली आप दे दो, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
वही करीब आप बता रहे थे बारह हजार करोड़ हो रहा है
लगभग पंद्रह हज़ार करोड़ बनेगा।
सर ये बताइए कि दिल्ली सरकार जो है एलजी से नाराज है, MCD से नाराज है, केंद्र सरकार से नाराज है, सारी कमी उन्हीं की है कि कुछ कभी आत्मचिंतन करते हैं कि कोई कमी हमारे अंदर भी हो सकती है?
नहीं, हमारे अंदर कमी होगी, हम बदलेंगे। आप बताओ क्या कमी है हमारे अंदर? अगर हम जब कोरोना में हमें मदद मिली सेंट्रल गवर्नमेंट की, हमने तारीफ़ की उनकी, लॉकडाउन के दौरान हमने तारीफ़ की उनकी, हमें से जो जो मदद मिली जिस भी
वो तो कह रहे थे कि कोरोना आप हैंडल करने में फ्लॉप हो गए, फेल हो गए, इसलिए गृह मंत्री को सीधा हस्तक्षेप करना पड़ा।
हाँ, तो इसलिए गृह मंत्री जी पूरे देश के अंदर भी गए थे, गृह मंत्री जी यूनाइटेड नेशन भी गए थे, गृह मंत्री जी अमेरिका भी गए थे ठीक करने के लिए। देखिए, इन सब चीज़ों में जाने की ज़रूरत नहीं। मैं मैं कहता हूँ, मैं ईमानदारी से कहता हूँ कि हमारी पार्टी भी कहती है कि जो भी मदद हमने किसी ने की, हम सबका धन्यवाद करते हैं। कोरोना के दौरान बहुत सारे एनजीओज़ ने मदद की, बहुत सारे मंदिर मस्जिद गुरुद्वारों गुरुद्वारों ने मदद की, हमने सबका धन्यवाद किया। हम तो सबका धन्यवाद करते हैं। देखिए, दिक्कत यह है कि अपनी नाकामी छुपाने के लिए किसी दूसरे के ऊपर ब्लेम नहीं डाल सकते आप। मुझे एक चीज़ बताइए, MCD का काम है सफाई करना, मानते हो ना आप? क्यों नहीं साफ होता? इसमें तो इसमें तो केजरीवाल नहीं आते ना।
उसमें नहीं, उसमें दिक्कत यह है कि साहब उसमें रेलवे लाइनें के, के अंदर बहुत बड़ी झुग्गी बस्तियां हैं, बहुत से स्लम्स इलाके हैं, तो उसको काम करने में थोड़ा वक्त लगेगा।
अच्छा, मेरे घर के अच्छा मेरे घर अभी ये कैमरा लेके चलते मेरे घर के बगल में नाली है, वो साफ क्यों नहीं है? उसमें तो रेलवे नहीं आ रहा है, उसमें तो झुग्गी नहीं है, ठीक है। मुझे बताओ, ये तीनों कूड़े के पहाड़ खड़े कर दिए हैं, ये क्यों नहीं साफ होते? इसमें तो केजरीवाल का कुछ लेना देना नहीं, क्यों नहीं साफ होते? सिर्फ और सिर्फ अपनी जिम्मेदारी से भागना, आप इधर भाग रहे हो इधर भाग रहे हो, इनके ऊपर दोषारोपण, इससे काम चलेगा नहीं। दिल्ली की जनता पहचान चुकी है। अब ये इनका जाना बंद हो गया वार्डों के अंदर, ये घूम नहीं पाते।
दुर्गेश जी, किसान आंदोलन में आप इमोशनल पूरे मुद्दे को भुनाने की कोशिश करते हैं कि किस तरह आप गृह मंत्री के दबाव में नहीं आते हैं, जेल नहीं बनाने देते हैं, क्यों कर रहे हैं? ठीक है, आपके गृह मंत्री से बातचीत हुई थी, उसको सार्वजनिक करने की जरूरत तो नहीं थी।
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि इस देश का किसान पहली बार बहुत सालों बाद इतनी ठंड में, हम लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, कपड़े मोटे मोटे पहन के बैठे हुए हैं, हमारे हमारी हिम्मत नहीं हो रही बैठने की। इतनी ठंड में रातों में लाखों किसान बैठे हुए हैं। किसान कह रहा है ये बिल हमारा नुकसानदेह करेगा, हमारा फ़ायदा नहीं है। ये बीजेपी वाले कह रहे हैं फ़ायदा है, मीडिया वाले पूछ रहे हैं बीजेपी वालों से कि क्या फ़ायदा है, बीजेपी वाले बता नहीं पा रहे, कह रहे हैं बस फ़ायदा है जी, सारा संकट खत्म हो जाएगा किसानों का, कुछ बता नहीं पा रहे हैं कि बिल अगर इम्प्लीमेंट हो गया इस देश के अंदर तो इस देश का किसान जैसे अंग्रेज़ों के समय में गुलाम था, उससे भी ज़्यादा बुरी हालात हो जाएंगे।
यही तो कह रहे हैं कि जब मार्केट खुल जाएगा तो आपको बेचने में सुविधा हो जाएगी, प्राइवेट मंडियां आ जाएंगी, सरकार उतना खरीद सकती नहीं है।
अगर सरकार ने ये कह दिया, वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि एमएसपी का कानून लेके आओ कि भाई इतना पैसा तो देना पड़ेगा, इससे कम में नहीं खरीद सकते।
ठीक है, तो लेके आए सरकार।
सरकार तो लाने को तैयार है, आप कह रहे हैं कि हम लोग सरकार के हम लिख के देने को तैयार है, अब आप मान नहीं रहे हैं। आप कह रहे हैं यस या नो में,
वो कह रहे हैं मोदी, वो कह रहे हैं कि मोदी जी के भाषणों पे यकीन करिए, भाषण दे रहे हैं मोदी जी, आप उनके डॉक्यूमेंट पढ़िए ना, वो कह रहे हैं कागज़ में हम लिख के दे रहे हैं आपको कि हम करेंगे। एक्ट में बदलाव लाइए ना, कागज़ में लाने भाई अध्यादेश लाइए, आप पार्लियामेंट बुलाइए, चर्चा करिए, उसमें लाइए।
आप आश्वासन या अध्यादेश चाहते हैं।
आप ये कह रहे हैं मैं कागज़ पे लिख के दे दूंगा, आप उठ जाओ, आप पहले उठेंगे फिर हम पार्लियामेंट बुलाएंगे, तो, तो ये तो ब्लैक।
हम्म, हम्म। ये ये यही तो कह रहे हैं वो कि किसानों को आप बरगला रहे हैं साहब, और बहुत बड़ी संख्या में किसान संगठन है जो कृषि मंत्री से मिलके, प्रधानमंत्री से मिलके उनका धन्यवाद कह रहा है और कह रहा है ये तो बरसों की मांग थी हमारी, कांग्रेस भी यही लाना चाहती थी, शरद पवार भी यही लाना चाहते थे, आज समाजवादी पार्टी के नेता मुलायम सिंह यादव भी स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन होते हुए इसी की वकालत कर रहे थे, तो आप विरोध क्यों कर रहे हैं?
देखिए, ये बड़ा एक अपमान है कि जब आप ये कहते हो कि आप बरगला रहे हो, लाखों किसान हैं, लाखों किसानों को आप ये कह रहे हो कि तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हारे लिए क्या बिल पास किया हमने, इससे तुम्हारा बहुत फ़ायदा होगा, तुम ये तुम्हें बरगला रहे हैं, ये तो उस किसान का अपमान है। आप उनको खालिस्तानी कह रहे हो, आप उनको एंटी नेशनल कह रहे हो।
सर, कुछ किसान संगठन के लोग मिल रहे हैं ना कृषि मंत्री से, वो कौन है?
एक मिनट सुनिए, सुनिए, मैं जवाब मैं जवाब दे रहा हूँ, आप पता कर लीजिए, आपके दो मिनट का काम है, आप पता कर लेंगे कौन मिल रहा है कौन मान रहा है।
तो कह रहे किसान हैं हम लोग।
मैं कह रहा हूँ सर आप ही पता कर लीजिए, दो मिनट का काम है, पता चल जाएगा, मैं कुछ कहना नहीं चाहता।
नहीं, आप देखिए दुर्गेश जी, हर चीज़ आप पता कर लेते हैं, सारी चीज़ें निकाल लाते हैं, जो कागज़ सीबीआई के पास नहीं होता, ईडी के पास नहीं होता, आप उसको लहराते हैं।
मैं मैं आपको वो भी पता करके दे दूंगा कि कौन लोग आते हैं।
तो ये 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 कौन लोग, आपको नहीं लगता वो किसान है?
देखिए मेरे हिसाब से किसान वो हैं, देखिए इस पर लोकतंत्र है, हर आदमी की सहमति और विसहमति हो सकती है, उसमें कोई वो नहीं, लेकिन लाखों किसान आज पूरा पंजाब के, हरियाणा के, उत्तर प्रदेश के, राजस्थान के, दिल्ली के बॉर्डर पर बैठे हुए हैं। उन किसानों के साथ जो भी उनकी मांगे हैं, उनकी मांगें माननी चाहिए, उनकी मानने मानना चाहिए सरकार को। इसमें उनको कोई जो उनका एक वो है ना, एक घमंड सा चेहरा कि हम चुनाव जीतते हैं तो मानने की ज़रूरत नहीं है, ये छोड़ देना चाहिए। मुझे नहीं लगता सेंट्रल गवर्नमेंट को ये शोभा देता है।
नहीं, उन्होंने आंकड़ा कहा, कहा कि राजस्थान में चुनाव हुए, पंचायत के चुनाव हुए, बिल का पूरा विरोध हो रहा था, वहां हम प्रचंड बहुमत से जीत के आए, तो मतलब कि ये चंद लोग विरोध कर रहे हैं, जनता में इसका कोई एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, जनता में कोई नाराजगी नहीं है।
देखिए, जनता के धैर्य को वो ना नापे, मेरा तो बस इतना ही कहना है कि 2011 में इसी तरह की कुतर्क कांग्रेसी भी देते थे, इसी तरह का कुतर्क कांग्रेसी भी घूम घूम के देते थे कि इस बिल के साथ कोई नहीं है, और आज कांग्रेस का आगा पीछा नहीं बचा इस देश के अंदर। तो भारतीय जनता पार्टी से मैं यही कहना चाहता हूँ कि घमंड में मत आइए, किसानों की मांग जायज़ है, वो गरीब लोग हैं, ऐसे लोग आके बैठे हुए हैं जो आप सोच नहीं सकते आके बैठने के लिए।
घरों से माताएं बहनें आके बैठी हुई हैं, वो ऐसे थोड़ी बैठ, बरगलाने में थोड़ी आके बैठ गई हैं।
ठीक, उसको लगता है कि जिसके खिलाफ आप लड़ रहे हैं चुनाव, फिर उन्हीं के साथ मिलकर सरकार बना लेंगे। सरकार बनाने की बात आएगी, जैसे नहीं उनको ये ना दिल्ली में आपने पहली बार कांग्रेस के जी भर के गाली दिया, उसी के साथ सरकार बना लिया। आप आप उत्तर प्रदेश में उन्हीं को गाली देंगे, फिर उनके साथ सरकार बना लेंगे।
किसी के साथ सरकार नहीं बनाई। दिल्ली के अंदर हमने जनता से, हमने दोनों 28 सीटें हमारी आई थी, हमने विधानसभा पटल पे रखा कि ये हमारी मांग है, ये हमारा एजेंडा है और इसके आधार पे हम काम करना चाहते हैं। जो इसमें सपोर्ट करना चाहे करे, जो नहीं करना नहीं चाहे। जिस दिन उन्होंने जन लोकपाल बिल के ऊपर सपोर्ट नहीं किया, हमने सरकार छोड़ के चले आए। है किसी के अंदर हिम्मत? है किसी सरकार के अंदर कि अपने एजेंडा पे सरकार छोड़ के आ जाए?
दुर्गेश जी, पश्चिम बंगाल में जिस तरह का चुनाव हो रहा है, उत्तर प्रदेश में चुनाव अभी थोड़ा विलंब है, आप वहां के लिए ताल ठोक रहे हैं, बेचैन हैं। पश्चिम बंगाल में चुनाव का ऐलान हो गया है, वहां पे सत्तारूढ़ दल और केंद्र की सरकार में टकराहट हो रही है, वहां पे आप बाहर हैं।
देखिए, हम बहुत बहुत हम छोटी पार्टी हैं और हमारे रिसोर्स बहुत छोटे हैं। जहाँ जहाँ पे हमें अच्छा समर्थन मिलता है, जहाँ पे हमारा संगठन मजबूत होता है, वहाँ हम चुनाव लड़ने की कोशिश करते हैं, तैयारी करते हैं, काम करते हैं। धीरे धीरे हर जगह करेंगे। अभी फ़िलहाल दिल्ली में थे, दिल्ली के बाद फिर हमने एक स्टेट दो स्टेट में लड़े, अब चार स्टेट में लड़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक कुछ ना जितना हमारे पास चद्दर है उसी के हिसाब से अपने पैर पसार रहे हैं।
सर, आपने कहा कि 2400 करोड़ रुपए का नगर निगम का घोटाला हुआ है, ठीक है, किसी ने किसी को पैसा दिया हो, उसका मिसयूज हो गया हो, जब पैसा रिलीज ही नहीं हुआ, और मेयरों का कहना है कि वो एक प्रस्ताव आया है हमारे पास जिसको लेकर दुर्गेश जी हल, हो हल्ला कर रहे हैं, बड़े बड़े होर्डिंग्स लगा दिए हैं करोड़ों रुपए के, वो अभी सिर्फ प्रस्ताव आया है और उसको अगर हम खारिज कर देंगे तो फिर उसी बैलेंस शीट में चला जाएगा, वो शो होगा, वो कहीं घोटाला नहीं है।
अच्छा, मुझे एक चीज़ बताओ, प्रस्ताव क्या होता है? प्रस्ताव एक चीज़ होती है, जब एक आदमी ने, मैंने आपको एक प्रस्ताव दिया, एक कोई कमेटी बनी, कमेटी ने प्रस्ताव दे दिया। बजट प्रस्ताव नहीं होता, बजट सरकार का ऑफिशियल डॉक्यूमेंट होता है। इन्होंने बजट में लिखा है, मैं थोड़ी ना अपने से कह रहा हूँ, मैं तो बजट की कॉपी कह रहा हूँ, आप बजट की कॉपी उठा के देख लो।
नहीं, जो आप कॉपी दिखा रहे थे जिसमें वो जीरो कर दिया है, उन्होंने कहा कि अभी उन्होंने प्रस्ताव पे है और अगर हम लोग उसको नहीं करेंगे तो फिर बैलेंस शीट में आ जाएगा वो।
नहीं, ऐसे नहीं होता। मैं कह रहा हूँ कि बजट है, बजट आपने प्रस्तुत किया, बजट में आप कह रहे हो कि 2500 करोड़ रुपए ख़त्म। 2500 रुपये ख़त्म का मतलब क्या हुआ? जो आपका एक्सचेकर है, जो आपका रेवेन्यू है, उसमें 2500 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, मतलब भ्रष्टाचार हुआ, उसकी लीपापोती हुई। आप बजट में लेके आके आप कह रहे हो और फिर कह रहे हो कि नहीं हम इसको बाद में बदलेंगे, तो बजट में क्यों ले आए तुम? नीयत तो ख़राब थी आपकी, बजट में क्यों लाए आप? बजट में लाना ही नहीं चाहिए था आपको।
नहीं, वो इसलिए लाए कि नगर, तीनों नगर निगमों की हालत आपके कारण खराब है, वो कटोरा लेके खड़े हैं, आप पैसा उनको दे नहीं रहे हैं, तो उन्होंने कहा भाई जो आपस में एक दूसरे को लेन देन करना है वही माफ कर दें।
केजरीवाल सरकार तो कुछ दे नहीं रही है।
गलत बात है। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि भाई आप क्या रहे, जो आपका रेवेन्यू है उसमें 2500 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, मतलब भ्रष्टाचार हुआ, उसकी लीपापोती हुई, आप बजट में लेके आके आप कह रहे हो और फिर कह रहे हो कि नहीं हम इसको बाद में बदलेंगे, तो बजट में क्यों ले आए तुम? नीयत तो ख़राब थी आपकी, बजट में क्यों लाए आप? बजट में लाना ही नहीं चाहिए था आपको।
नहीं, वो इसलिए लाए कि नगर, तीनों नगर निगमों की हालत आपके कारण खराब है, वो कटोरा लेके खड़े हैं, आप पैसा उनको दे नहीं रहे हैं। तो उन्होंने कहा भाई जो आपस में एक दूसरे को लेन देन करना है वही माफ कर दें, केजरीवाल सरकार तो कुछ दे नहीं रही है।
गलत बात है। मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि भाई आप कोर्ट में क्यों नहीं जा रहे हैं? अगर आपको लगता है कि हमने कुछ बकाया दिया हुआ है, आप कोर्ट में जाइए। आप जा नहीं रहे हैं, आप सिर्फ बातें कर रहे हैं, आप ज्ञान दे रहे हैं बस केवल बैठ के इधर उधर। आप जाइए तो आपको पता चल जाएगा, दो मिनट में पता चल जाएगा।
उन्होंने कहा कुछ, कुछ लड़ाइयाँ जनता के साथ लड़ी जाती है, जैसे जब उन्होंने सर लोकपाल को लेकर के आप कोर्ट क्यों नहीं गए, आप रामलीला ग्राउंड में बैठे, आप बिजली की समस्या को लेकर कोर्ट क्यों नहीं गए, केजरीवाल जी पोल पे चढ़ के काट दिए।
ये सब, ये ये सब, ये ये सब, इन सब चीज़ों में कोई
तो वो कोई काम करें, वो अगर करें जनता के लिए, जनता के बीच में जाके, तो हर बात का कोर्ट तो नहीं समाधान करेगी सर।
लोकपाल और इसमें बहुत अंतर है, इसको आप ऐसे मिक्स नहीं कर सकते। लोकपाल एक लॉ बनाने की बात है, लॉ पार्लियामेंट बनाता, कोर्ट नहीं बनाती। दो सरकारें आपस में अगर पैसे का लेन देन नहीं हो पा रहा है, उसका डिसीजन कोर्ट देती है, उसका कोई डिसीजन कोई और नहीं देता। तो मैं, मैं जो कह रहा हूँ बहुत लॉजिकल कह रहा हूँ, संविधान के अंदर वाली बात कह रहा हूँ। इनके पास कोई आंकड़ा नहीं है, इनके पास कुछ है नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ झूठ बोल रहे हैं, ये सिर्फ और सिर्फ ड्रामा कर रहे हैं। कहूँगा
वही तो कह रहे थे, वो कहते हैं कि साहब दुर्गेश जी आंकड़ों के बाजीगर हैं, शब्दों के माफिया हैं, तो आप लोग उनके चक्कर में फंस जाते हैं। सच्चाई ये है कि आज हम लोगों को सड़क पे उनको किसानों की ठंड दिखाई दे रही है, बहुत दुबले हुए जा रहे हैं किसानों के लिए। मुख्यमंत्री के घर के सामने धरने पे हैं, उनका कोई प्रतिनिधि नहीं आता देखने, कोई।
भाई किसानों की बातों में लॉजिक है, किसानों की बात में दम है, किसानों की बात में डॉक्यूमेंट है। आप अभी यहाँ से निकल के जाना और उनसे पूछना डॉक्यूमेंट बता दो तेरह हज़ार करोड़ कहाँ कहाँ बाकी है।
अरे आप जा तो सकते थे मानवता के आधार पर दुर्गेश जी,
मैं कह रहा हूँ, मैं तो गया तो था, पुलिस की वो लगा रखी है उन्होंने, बंद कर रखा है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कुछ डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट तो आप दिखाओगे ना, डॉक्यूमेंट तो आप दोगे ना, ऐसे थोड़ी ना होगा।
वो तो गए आप, वो तो गए होंगे आप कुछ। हाँ हाँ। अच्छा सर ये बताइए, मुख्यमंत्री को इतना संवेदनशील होना चाहिए कि नहीं कि 9-10 दिन से उनके दरवाजे पे गलत ही मांग को लेके बैठे हुए हैं लोग, जाना तो चाहिए था, उनके पास बैठना तो चाहिए था, और इसी आंदोलन की उपज है आम arvind kejriwal.
नहीं नहीं, देखिए ये, ये अगर आप राजनीतिक काम कर रहे हैं, अगर आप राजनीति कर रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, फिर मेरा मानना है कि नहीं बैठना चाहिए। भाई पिछली बार ये आए थे, इनके साथ पूरी प्रॉपर बात हुई, इनके साथ सत्येंद्र जैन जी बैठे, इनके साथ सत्येंद्र जैन जी बैठ के बातचीत की, पंद्रह दिन की पहले की बात है। फिर आपने कहा, इसका मतलब आपकी नीयत ठीक नहीं है, आप राजनीति करना चाहते हो, आप इसको एक तरीके से बरगलाने की कोशिश करना चाहते हो, आप इसको जनता के अंदर मतभ्रम क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हो, जो कि ठीक नहीं है, जो कि गलत है।
नहीं तो आपको क्या लगता है कि वो सिर्फ दिखावे के लिए भ्रम में पॉलिटिक्स कर रहे हैं?
वो बच बचना चाहते हैं, उनके पास कोई दूसरा रास्ता ही नहीं है। मैं आपको तो यही तो समझा रहा हूँ, उन्होंने ख़त्म कर दिया, बेच दिया पूरी MCD, ख़त्म हो चुकी है पूरी MCD. एक बार आप बैठ जाना किसी अकाउंटेंट के साथ, आपको पता चल जाएगा पूरी MCD ख़त्म हो गई है।
वो कहते हैं ये सब आपका फ्रस्ट्रेशन साहब ये है कि पंद्रह साल से आप MCD में कब्जा नहीं कर पा रहे हो, एड़ी चोटी का जोर लगा देते हैं, साम दाम दंड भेद सब करके आप MCD पे कब्जा कर नहीं पा रहे हो। अब इसलिए अब जनता को आप जनता की कुर्बानी ले रहे हैं।
हमारी हमारी तो पार्टी बने हुए पाँच साल हो गए, हम कहाँ इनसे लड़ेंगे, ये तो बहुत बड़े लोग हैं। हम तो आपसे ही कहना चाहते हैं कि मेरी बात पे मत जाइए आप, आप खुद एक अकाउंटेंट पकड़िए, आप भी आईटीआर भरते होंगे, आप भी अपना आयकर भरते होंगे, अपने अकाउंटेंट को लेके आप इनके ऑफिस में बिठा दीजिए।
सर क्या ये इतना बड़ा मुद्दा था कि एक दिन का विशेष सत्र बुलाया जाए?
बिल्कुल मुद्दा है। आपको नहीं लगता पच्चीस सौ करोड़ रुपए घोटाला हो गए? आपको लगता नहीं मुद्दा है ये? आप मुझे बताइए, वो बुजुर्ग चौबीस हज़ार जो बुजुर्ग जिनको पेंशन नहीं मिल रही है, उनका घर कैसे चल रहा होगा? आपको नहीं लगता ये बड़ा संवेदनशील मुद्दा है? दिल्ली के अंदर सवा लाख के आसपास कर्मचारी है MCD के अंदर, उनको वेतन नहीं मिल रही है, आपको नहीं लगता ये संवेदनशील मुद्दा है?
अरे सर आप ऐसा बता रहे हैं जैसे किसी ने खाते से पैसा निकाल के जेब में खा लिया हो।
अरे सर चोरी है, चोरी है सर, चोरी है, चोरी की है पच्चीस सौ करोड़ रुपए।
अरे भाई नगर निगम को देना था, नहीं दिया उसने।
ऐसे नहीं होता ना, नगर निगम को देना नहीं देना है, वो सरकार का पैसा है, जनता के टैक्स का पैसा है। ऐसे थोड़ी ना मेरे घर की बपौती थोड़ी चल रही है, मुझे देना नहीं देना है, माँ बाप का थोड़ी बंटवारा चल रहा है, वो तो सरकारों का बंटवारा है सर, जनता के पैसे से चल रही है। वो ऐसा थोड़ी मुझे आपको सौ रुपया देना था मैंने नहीं दिया।
अच्छा सर एक बताइए, ये जो उनका प्रदर्शन है आप उनको बनाएंगे कि नहीं मेयरों को? वो अगर वहाँ पे अनशन पे बैठे रहेंगे, धरने पे बैठे रहेंगे इस ठंड में, उनकी भी तो, उनका भी तो कष्ट है सर।
मुझे समझ में नहीं आ रहा कि बैठे क्यों हैं, समझाएं तो।
वो तेरह हजार करोड़ के लिए बैठे
क्यों बैठे हुए? तेरह हज़ार करोड़ है ही नहीं, बैठे क्यों हैं?
आप तो
जाके काम करें, जाके मेहनत करें।
सर। अच्छा, किसान आंदोलन का अंत आप क्या देखते हैं, क्या लगता है आपको?
मुझे नहीं पता, मुझे तो दुख भी होता है और मुझे बुरा भी लगता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि सरकार को मेरी हाथ जोड़कर विनती होगी केंद्र सरकार से कि आपको जनता ने इतना वोट दिया है, इतना आपको वो दिया, आप छोटे नहीं बन जाएंगे अगर किसानों के साथ मिलकर इस लॉ को ख़त्म कर दें। किसी का फ़ायदा नहीं है, उनको भी पता है किसी को फ़ायदा नहीं है। अमित शाह जी ने खुद कहा कि उनसे गलती हुई है, किस, किसानों ने बताया आके बाहर, आपके चैनल से ही मुझे पता चला। तो मेरे हिसाब से केंद्र सरकार को मान जाना चाहिए।
जनतंत्र टीवी से बात करने के लिए दुर्गेश जी बहुत धन्यवाद। और ये थे दुर्गेश पाठक जी जो अपने अंदाज से अपनी बातों को कह रहे थे और इसी के लिए जाने जाते हैं।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.